मैं मौजूद हूं जनपद jaunpur के मुगरा थाना क्षेत्र के अंतर्गत लव पंडितपुर गांव में। आपको बता दूं, एक मामला आया है सोशल मीडिया पे काफ़ी तेज़ी से वायरल चल रहा है सत्यम का। छः महीने पहले सत्यम चोरी हो जाता है और ये सत्यम की माँ है और इनसे हम जानने का प्रयास करेंगे कि छः महीने के बाद ये खुलासा होता है कि अचानक सत्यम pratapgadh के हीरागंज मार्केट में मिला है। अब कोई महेश केसरवानी करके हैं, हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र केसरवानी करके हैं, उनके पास इनका बच्चा पल रहा है और वो अपने बच्चे का नाम vishnu नाम रखे हुए हैं। अब वो vishnu हैं और इनका माता ये माँ ये माँ है, इनका कहना है कि वो हमारा बेटा सत्यम है। अब वो सत्यम है या vishnu है, वो का बार बार ये कहना है इनसे कि आप DNA टेस्ट करवा ले, अगर ये आपका बच्चा निकलता है तो आप बेहिचक अपना बच्चा लेके जा सकती हैं। और उनसे जब पूछा गया तो वो लोग कह रहे हैं कि नहीं, ये बच्चा हमारा नहीं है, हमें मिला है। अब वो कहाँ मिला है ये ये बातें भी वो लोग बता नहीं रही हैं, ये सिर्फ इतना बता रही हैं किसी के माध्यम से मिला है। और इनके ऊपर आरोप भी लगा रही हैं कि अगर DNA टेस्ट में सत्यम नहीं निकलता है तो 50 लाख रुपए का मानहानि का दावा इनके ऊपर दायर करेंगी। ऐसा vishnu की माँ और vishnu के जो मुँह बोले पिताजी हैं वो लोग कर रहे हैं। अब इनसे हम जानने का प्रयास करेंगे कि एक माँ है, नौ महीना अपने कोख में रखी हैं और ग्यारह महीने कोख से बाहर ये पाली पोसी हैं। किस तरीके से ज़िंदगी इनकी व्यतीत हो रही है, कैसे कट रहा है, रात दिन ये रो रही हैं, खाना पीना हराम हो गया है। और प्रशासन ये यहाँ मुगरा बादशाहपुर की प्रशासन इनकी कितनी मदद कर रही है और थाना scho विवेक कुमार तिवारी जी इनका कितना मदद कर रहे हैं, अब इनसे हम जानने का प्रयास करेंगे। फिलहाल सबसे पहले आ, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम रंजू पांडे है।
रंजू पांडे जी, आपकी शादी पांडेपुर गांव में हुई है।
जी, लव पंडित के पुरा में।
हम्म अच्छा, ये बताइए मामला कितने दिन पहले शुरू हुआ था और आज तक कहाँ कितने दिन हो गया जो अभी तक चल रहा है?
ये मामला आज से तकरीबन सात या छः महीने पहले शुरू हुआ था और छः सितंबर की रात हमारा बच्चा चोरी हुआ था।
हम्म हम्म छः सितंबर की रात। आप लोग हाँ
हाँ, पाँच सितंबर को मतलब चोरी हुआ था, तो रात में डेढ़ बजे गायब हुआ, तो उसे हम छः सितंबर ही कहेंगे।
हम्म हम्म आप लोगों को कब पता चला कि हमारा बच्चा हमारे पास नहीं है?
जैसे बच्चा गायब हुआ उसी वक्त तुरंत आँख खुली हमारी, और जैसे ही हम पीछे गए चोर को हमने देखा भी भागते हुए, लेकिन उस तक पहुंचते हुए पता नहीं वो किसी शायद गाड़ी से था या कुछ था, उस समय वो इतना जल्दी भागा कि हम उसे देख नहीं पाए और ना ही ढूंढ पाए।
हम्म जी। हम्म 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 हम्म
police आई उस समय तो तुरंत police भी आई आधे घंटे में, लेकिन police ने कहा हम चप्पे चप्पे पे हर सड़क पे हैं, लेकिन बच्चा हमें कहीं नहीं दिखा।
हम्म हम्म जी।
आ, जैसा कि police भी आई थी, आ, कितने समय की बात होगी, लगभग कितना बज रहा होगा उस समय?
देखिए, बच्चा हमारा बारह बजे के बाद गायब हो गया था और police भी आई, दो बजे तक लगभग आई police भी।
हम्म। बारह बजे आपका बच्चा गायब होता है, आप police को फ़ोन करती हैं, police दो बजे के आसपास आती है, ढूंढती है और
जी। जी। ढूंढती है और फिर हमारे घर पे आके ये पूछताछ करती है। जब हम भी अपने बच्चे को ढूँढने निकलते थे तो police हमसे ये पूछताछ करती थी कि आ, मतलब हमारा सा, सारा नंबर सर्विलांस पे लगाया गया था उस समय।
हम्म। आपका नंबर और आपके परिवार का भी नंबर सर्विलांस पे रखा गया होगा।
परिवार का नंबर, गांव का नंबर, जितने भी परिजन थे सारे सबका नंबर सबका नंबर सर्विलांस पे लगाया गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम जहाँ जहाँ जिस वक्त जाते थे तो वो सिर्फ हमारे पीछे निगरानी रखते थे।
हम्म। ये ऐसा मालूम होता है कि वो लोग आपके ऊपर ही निगरानी कर रहे थे और आपके ऊपर ही उनका निगाह था कि हो सकता है यही कहीं ना गायब करवा दिए हों, ऐसा हो सकता है।
जी। हम नहीं चुराए हैं। जी, और वो सोच रहे थे ऐसा, तो हम अपने तरफ से कि देखिए हम भी बहुत ढंग से कि कोई जानकार है, पंडित है, ज्योतिष है, हम उससे भी पूछ ले बच्चा कहाँ है।
जी। हम्म। जी। जी।
तो इस ढंग से अगर हम किसी के पास जाते भी थे तो वो police जो है उन्हें रातों रात पकड़ के बंद कर देती थी।
हम्म। अच्छा, आप कोई पूछने जाता था तो police उसे बंद कर देती थी।
हाँ, बंद कर, कहाँ गए थे, किस जगह गए थे, इनसे आपका क्या संबंध है, आपने इनसे क्यों बात की।
हम्म। हम्म। हम्म।
अरे हमारा बच्चा गायब है, हमें चाहे जहाँ हम जाएंगे, हम जिससे भी पता लगाएंगे, लेकिन हमारा हम जो भी कोशिश करते थे वो नाकामयाब रहती थी।
जी। हम्म।
police हमारे हर चीज़ पे पहले से ही हमारी पाबंदी लगा देती थी।
हम्म। हम्म।
इसलिए हमारा घर से बाहर निकलना भी मुश्किल था कि अगर हम कहीं जाएंगे तो police सोचेगी कि हम ही ने बच्चे को किडनैप किया है।
हम्म। हम्म।
तो बच्चे के लिए तो police हर हमेशा हमें ही पाबंदी में रखा है। यहाँ तक कि हम ये सोच रहे थे कि police हमारी मदद कर रही है, लेकिन police तो हमारी कोई मदद ही नहीं कर रही थी।
हम्म। हम्म।
वो सिर्फ़ और सिर्फ हमें वहाँ से वहाँ तक जाने के लिए रोक लगा रही थी कि हम वहाँ तक पहुँच ना पाए बच्चे तक।
हम्म।
मुझे तो लगता है बच्चा गायब हुआ था तो उसमें भी police का हाथ था, क्योंकि वो हर हमेशा हमें रोकी रोका करती थी, हमारे तक कुछ मदद नहीं करती थी वो।
हम्म। फिलहाल आपको बता दूं कि जैसे इस समय योगी बाबा की सरकार है, लोगों का कहना है कि एक न्याय प्रिय प्रिय सरकार है, तो आपको क्या लगता है कि ये न्याय प्रिय सरकार है या नहीं है?
न्यायप्रिय सरकार, मैंने तो सुना था कि योगी बाबा के स, इस समय में सब कुछ जितने भी उत्पात मच रहे हैं सब बंद हो जा रहे हैं।
जी, जो भी अपराध हो रहे हैं वो सब खत्म हो रहे हैं।
सब बंद, हाँ, लेकिन यहाँ पे तो मुझे लगता है जितने बंद नहीं है उतने ही सबके ऊपर आफत विपत और पड़ रही है।
हम्म। जी।
तो मुझे नहीं लगता कि इनके सरकार में हमें कुछ फ़ायदा मिला है, हमें जहाँ तक है तो नुकसान ही मिला है।
हम्म।
राशन के राशन पानी तो सब देते हैं, ये इन्होंने भी दिया, कोई मदद नहीं की हमारी, लेकिन हम जिस तरीके से गुज़र रहे हैं उसमें भी हमारी कोई सहायता नहीं हुई।
जी।
जिस समय बच्चा गायब हुआ था, इसी वीडियो के आप लोग के ही माध्यम से हम योगी सरकार से गिड़गिड़ा के मांग रहे थे, विनती कर रहे थे कि हमारी मदद कीजिए, लेकिन हमारी कोई मदद नहीं हुई थी।
आपकी मदद नहीं हुई थी। आ, अच्छा ये बताइए, उस समय आप जब आपका बच्चा गायब हुआ था, आपके परिवार में टोटल कितने लोग होंगे?
देखिए, मेरे दादा दादी जो मेरे दादिया सास और दा, दादा ससुर हैं वो हो गए, एक मेरे सास ससुर हो गए चार, एक मेरी देवरानी और एक देवर तो थे नहीं, जब मेरा बच्चा गायब हुआ था तो वो सुन के बैंगलोर से आए थे, और मेरे हस्बैंड और मैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब मैं यूँ कह सकते हैं कि पाँच से छः लोग घर पे उपस्थित थे और आप लोग सूचना police को देते हैं, police आके ढूंढती है और ढूंढने के बाद भी police आपके ऊपर ही शक करती है और बच्चा भी नहीं बरामद कर पाती है।
आठ लोग हैं। जी। जी। शक करती है। नहीं, हम ज मतलब जैसे कि police ये कहती थी मुझे बार बार कि तुम अपने मायके चली जाओ कुछ दिन, तुम्हारा माइंड जो है फ्रेश हो जाएगा, तुम अपने मायके चली जाओ। तो मैं यहाँ पे चली आई, पाँच दिन के लिए सिर्फ आई थी। उस वक्त मेरे हस्बैंड को बुला के सुबह नौ बजे से शाम छः बजे तक थाने में बैठा के पूछताछ की गई कि आप आपके दोस्तों का नाम बताइए और नात रिश्तेदार का नाम बताइए, मतलब उन्हीं से पूछताछ करके ना वो खाना खाए थे ना पानी पिए थे, उन्हें सुबह से शाम तक बिठाया गया था पूछताछ के लिए। और यहाँ टॉर्चर ही है वो, टॉर्चर है।
मतलब यूँ कह सकते हैं टॉर्चर कर रहे थे उन्हें।
उसके बाद मुझे यहाँ पे आके मतलब आठ दस की तादाद में police, कभी पाँच छः की तादाद में, रोज़ पाँच दिन में यहाँ मैं थी, रोज़ police जी यहाँ पे भी आते थे पूछताछ।
आपके मायके आती थी। जब आप मायके गई थी तो आपके मायके police जा रही थी।
जी यहीं पे police आती थी और पूछताछ करती थी, उसके बाद फिर चली जाती। मतलब मैं एकदम तंग आ गई थी कि ये सोचते थे कि मैं अपने घर के बारे में बताऊँ, लेकिन मैं क्या बताऊँ अपने घर के बारे में।
आप एक तरफ आपका बच्चा चोरी होता है और दूसरी तरफ वही प्रशासन आपके ऊपर गलत निगाहों से देखती है और ऐसा लगता है कि आप ही चोर हैं, baccha chor आप ही हैं, आप ही अपने बच्चे को गायब की हैं और प्रशासन को जो है कि गलत तरीके से घुमा रही हैं।
हाँ। घुमा रही है जी।
हम्म, यही प्रशासन का कहना था।
जी, और आज भी, आज तक भी वही कहना था। अगर ये बच्चा नहीं मिलता तो अब तक वो अंधेरे में, यहाँ तक कि हम सीमा द्विवेदी सांसद जी के भी पास गए थे इस मामले में, तो जब उनसे भी हमने बात की तो उन्होंने भी यही कहा कि जो police है, प्रशासन, वो यही कह रही है कि पिता ने अपने बच्चे को बेच दिया, ये बात कह रही हैं।
फिलहाल आपको बता दूं इस कहानी में काफ़ी किरदार हैं, काफ़ी पेच हैं, काफ़ी लोग हैं। जैसा कि आपको बता दूं ये माँ है, एक बच्चे के लिए रो रही हैं और न्याय, सरकार से न्याय की भीख मांग रही हैं और अपने बच्चे के लिए जो ग्यारह माह का इनका बच्चा था सत्यम, अचानक चोरी हो जाता है इनके घर से और ये प- सरकार से और अपने मुगरा बादशाहपुर थाने के जो एस एच ओ हैं उनसे न्याय की भीख मांग रही हैं। फिर भी जो प्रशासन है इनके ऊपर गलत निगाहों से इनको देखती है और ये उनको ऐसा लग रहा था कि यही अपने बच्चे को खुद गायब करवा रही हैं और police को गुमराह कर रही हैं। फिलहाल इनसे अब हम जानने का प्रयास करेंगे कि अच्छा ये, ये police इनकी कितनी मदद कर रही है इस वक्त। अच्छा ये बताइए कि आपको कैसे मालूम पड़ा कि हमारा बच्चा pratapgadh के कुंडा जिले के हीरागंज मार्केट में है, ऐसा आपको कैसे मालूम पड़ा?
सर जैसे कहते हैं ना कि भगवान सबकी सुनते हैं, देर से ही सुनते हैं लेकिन सुनते सबकी हैं। हमने भी बहुत संतोष रखा मन में कि एक ना एक दिन हमारा बच्चा मिलेगा, और मेरे मन में यही था कि मेरा बच्चे को कुछ नहीं हुआ है, जहाँ है सुरक्षित है, और मेरा बच्चा सुरक्षित ही निकला। उसी ढंग से भगवान ने शायद सुन ली थी। और बच्चा तो वहाँ पे हमारे जो रिश्तेदार रहते हैं उन्हें तो उसी दिन पता चल गया था। बच्चा जब हमारा गायब हुआ था तकरीबन आठ दस दिन बाद ही बच्चा उनके पास आया था और उन्होंने देखा भी तो उन्होंने कहा कि शायद इनका बच्चा नहीं होगा, उन्हें कुछ डाउट था। लेकिन जब एक बार वो खुद आज कुछ दिन पहले जब वहाँ उनकी दुकान पे गए तो उन्हें डाउट हुआ कि ये सेम बच्चा उन्हीं जैसा लग रहा है, तो उन्होंने बुलाया, तब हम जाके वहाँ पे पता चला। लेकिन जे फर्स्ट टाइम जब मेरे ससुर जी गए थे देखे और फिर यहाँ से फिर आए यहाँ पर, फिर police को लेके गए, तो वहाँ पे उनके पास कोई फ़ोटो नहीं था।
फोटो नहीं तो वापिस फिर इस समय police जा रही है, मीडिया वाले जा रहे हैं, आप लोग जा रहे हैं, तमाम लोग जा रहे हैं, फोटोज़ कहाँ से पैदा हो गए?
नहीं था। तो अब वो
उनके पास जो है कि जच्चा बच्चा कार्ड भी हो गया है और उनके पास कुछ और कुछ प्रूफ हो गए हैं, ये सारी चीज़ें कहाँ से आई?
हो गया है। फर्स्ट टाइम उनके पास कोई प्रूफ नहीं था। दूसरी बार जब हम गए तब उन्होंने सारे डॉक्यूमेंट हमें दिखाए और सारे इतना बंच था कि फ़ोटोज़ का कि छट्टी में काजल लगाते हुए ऐसा वैसा सारा उन्होंने फ़ोटो किया। अच्छा आप मुझे बताइए, किसी के घर बच्चा पैदा होता है, मैं चली जाती हूँ वहाँ पे और वहाँ पे मैंने फ़ोटो क्लिक करके लेके आ गई हूँ और किसी का बच्चा मैं लेके पालती हूँ और कहती हूँ यही वो बच्चा है जो मैंने गोद लिया है, एक दिन से ही लिया है, तो क्या सबूत है वो आपका बच्चा है? दूसरे के बच्चे में आप शामिल होने गई थी, वो उनका फ़ोटो है। बच्चा पैदा होता है तो सबका चेहरा तो एक जैसा ही लगता है ना, आप किसी के भी बच्चे की फ़ोटो लगा सकते हो उसमें, तो कैसे आधार पे समझूँ कि वो बच्चा का बच्चे का फ़ोटो आपका ही या उसी बच्चे का फ़ोटो है एक दिन का। जब भी मैं उसके पास जाती हूँ ना, पता नहीं क्यों कि मुझे बहुत उसको देख के ना जैसे रोना जैसा आता है।
रोना आ जाता है।
उसको जैसे जब मैं गोद में लेती हूँ या उसका चेहरा देखती हूँ ना तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है कि ये कहाँ था इतने दिन और आज ये कहाँ से मिल गया। और जब मैं आज उसको लेने भी चाहती हूँ तो बीच में खड़े हो जा रहे हैं लोग कि ये आपका बच्चा नहीं है, तो मैं कैसे साबित करूँ कि ये मेरा बच्चा है।
अच्छा, तो सोशल मीडिया पे जितना भी जितने भी पत्रकार हैं, जो भी आपका वीडियो चल रहा है यूट्यूब पे, काफ़ी comment आ रहे हैं और सभी comment आप ही के तरफ मोड़ ले रहे हैं। ये कह रहे हैं कि नहीं सत्यम ही है, सत्यम है, वो लोग गलत कर रहे हैं, आपका बच्चा आपको नहीं सौंप रहे हैं, उनके ऊपर कार्रवाई, तमाम तरीके की ऐसी जो है कि उस पर comment डाल रहे हैं। तो क्या ऐसा नहीं लगता है कि जो comment डाल रहे हैं उसे थोड़ा ऐसा नहीं लगता है कि नहीं वो हमारा ही एकदम फाइनल है कि हमारा ही बच्चा है?
फाइनल हमारा बच्चा है। जो comment डाल रहे हैं उनका भी मैं धन्यवाद कहना चाहती हूँ कि वो भी पहचानने में सक्षम है बच्चे को।
जी।
जैसे उन्हें कोई दिक्कत नहीं है, वो जान रहे हैं कि बच्चा वो बच्चा और हमारा बच्चा मैच कर रहा है, और हम भी जानते हैं, हमारे नात रिश्तेदार सब यही कह रहे हैं कि बच्चा एक नंबर पक्का वही है। लेकिन जो बच्चे की माँ बनी है वो कहती है कि बच्चा मिलता जुलता है, एक ही शक्ल के बच्चे जो हैं वो बहुत जन पाए जाते हैं, एक ही शक्ल के लोग बहुत जन। तो मैं कहती हूँ आपकी शक्ल के मुझे दिखाइए ना, दो तीन जन से मिलवा दीजिए, आप जैसे जिस ढंग से हैं मुझे वैसे दो तीन जन से मिलवा दीजिए मिलता जुलता, तो मैं जान जाऊँ कि हाँ इसी देश में, इसी भारत देश में, इसी pratapgadh ज़िले में, इसी jaunpur में एक शक्ल के दो जन हैं।